Hello students, welcome back to all of you in my YouTube channel. In this video, we are going to study about divisibility test by some important numbers. Okay, so let's see one by one. सबसे पहले यहाँ पे सेवन से चेक करेंगे। तो सेवन से चेक करने के लिए यहाँ पर स्टूडेंट्स हम लोग यूज़ करते हैं ऑस्किलेटर टू निगेटिव, ठीक है, यानी कि कोई भी नंबर है उसके लास्ट के डिजिट का ट्विस्ट करके जितने भी रिजल्ट्स आएंगे बाकी बचे हुए डिजिट से हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल समझते हैं यहाँ पर, जैसे 112 है, तो इसके ये हमारा इकाई अंक जो है टू है, तो इसका हम क्या करेंगे, और बाकी के लेफ्ट नंबर हमारे क्या है, इलेवन है, तो eleven minus two multiply two, तो यहाँ पे ऑस्किलेटर हम लोग क्या यूज़ करने वाले हैं, टू यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो इलेवन माइनस ये हो जाएगा फोर, रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पर सेवन। अब यहाँ पे चेक करेंगे कि क्या ये सेवन सात का मल्टीपल है, यस, तो ये सात से डिविज डिवाइड हो जाएगा, देन एक सौ बारह भी हमारा सात से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना है यहाँ पे लेस करने के बाद सात का मल्टीपल होना चाहिए, या फिर ज़ीरो आता है तब भी वो सात से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे हमें चेक करना है सिक्सटी थ्री का, तो यहाँ पे इकाई अंक क्या है हमारा, थ्री है, तो थ्री का यहाँ पे डबल करना है, पे माइनस करेंगे, बाकी बचे हुए नंबर यहाँ पे ला के रखेंगे सिक्स, तो six minus six it will be zero, तो यहाँ पे ज़ीरो आ चुका है स्टूडेंट्स। तो ज़ीरो भी हमारा यहाँ पे आने के बाद सिक्सटी थ्री जो है सात से हमारा डिविजिबल होगा कम्प्लीटली, ठीक है, सात का मल्टीपल और ज़ीरो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो अब यहाँ पे थर्टीन का चेक करते हैं। थर्टीन के लिए हम पॉजिटिव ऑस्किलेटर का यूज़ करेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। यानी कि एक एग्जांपल समझते हैं, जैसे हमारे पास वन फोर थ्री है, तो ये हमारा जो इकाई अंक है यूनिट डिजिट वंस प्लेस पे, इसका हम फोर टाइम्स करेंगे, तो थ्री मल्टीप्लाई फोर, ठीक है। और यहाँ पे बाकी बचे हुए डिजिट हमारा क्या है, वन फोर है, वन फोर, और यहाँ पे हम प्लस करेंगे, ठीक है। नाउ इसको सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा फोर्टीन और प्लस ट्वेल्व, इसको ऐड करेंगे, इट विल बी ट्वेंटी सिक्स। क्या ट्वेंटी सिक्स थर्टीन का मल्टीपल है? तो आप कहेंगे यस, तो नंबर भी हमारा क्या होगा, डिवाइड डिविजिबल होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम चेक करते हैं थर्टीन के लिए। Let's see one more example.
जैसे हमें चेक करना है यहाँ पे 169 के लिए, ठीक है, 169, तो 16 प्लस यहाँ पे हमारा वन प्लस पे क्या है, 9 है, 9 मल्टीप्लाई 4, 4 यहाँ पे हम लोग यूज़ करने वाले हैं ऑस्किलेटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा 16 और प्लस ये हो जाएगा 36, इसको ऐड करेंगे स्टूडेंट्स तो ये आ जाएगा 52, ठीक है। तो क्या 52 13 का मल्टीपल है, 13 के टेबल में आता है? तो यस आता है। तो ये नंबर भी हमारा क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम 13 के लिए चेक करेंगे। आगे बढ़ते हैं। अब है यहाँ पे 17 के लिए, 17 के लिए हम कैसे यूज़ करेंगे यहाँ पर, तो 17 के लिए स्टूडेंट्स यहाँ पे ऑस्किलेटर हम 5 यूज़ करेंगे, ठीक है, और निगेटिव यूज़ करेंगे, निगेटिव ऑस्किलेटर, यानी कि वंस प्लेस पे जो डिजिट होगा उसमें हम 5 से मल्टीप्लाई करके बाकी बचे हुए डिजिट से हम लेस करेंगे। सो let's say example, जैसे ये हमारा है नंबर, ठीक है, तो वंस प्लेस पे हमारा क्या है, 4 है, और बाकी बचे हुए डिजिट हमारे कितने हैं, 190 है। तो यहाँ पे 4 मल्टीप्लाई हम क्या करेंगे, 5 करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा 190 और माइनस 20, इसको लेस करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पे 170। क्या 170 17 के टेबल में आता है? तो आप बिल्कुल कहेंगे हाँ 17 के टेबल में आता है और ये कट जाएगा, ठीक है। तो जब वो 170 यहाँ पे, अ, 17 के पहाड़े से कट रहा है, इसका मतलब ये नंबर भी हमारा क्या है, डिविजिबल होगा, ठीक है। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसे मान लीजिए हमें चेक करना है 68, ठीक है, तो इसका हम 5 टाइम्स करेंगे, 6 माइनस आठ मल्टीप्लाई पाँच, ये हो जाएगा 6 माइनस फोर्टी। तो यहाँ पे इसको लेस करेंगे तो ये हो जाएगा स्टूडेंट्स 34 माइनस का, ठीक है। तो यहाँ पे 34 क्या 17 के टेबल में आता है? तो आप कहेंगे हाँ आता है। तो नंबर भी हमारा क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा। और लास्ट हमारे पास यहाँ पे है 19, 19 के लिए हम कैसे चेक करते हैं, तो यहाँ पे हम पॉजिटिव ऑस्किलेटर यूज़ करेंगे। जैसे हम सात में क्या यूज़ करते हैं 7 के लिए, वहाँ पे निगेटिव ऑस्किलेटर यूज़ कर रहे थे, यहाँ पे हम पॉजिटिव यूज़ करने, करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए हमारे पास 361 है, थ्री सिक्सटी वन, ठीक है। तो यहाँ पे इकाई अंक पे वन है, वन का डबल करेंगे और प्लस बाकी बचे हुए नंबर, तो बाकी बचे हुए नंबर क्या है, थर्टी सिक्स है, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स और प्लस टू, ये हो जाएगा थर्टी एट। क्या थर्टी एट उन्नीस के टेबल में आता है? तो आप कहेंगे हाँ, तो नंबर भी हमारा क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो एक और एग्जांपल समझते हैं, जैसे फिफ्टी सेवन का हमें चेक करना है, तो इसका डबल करेंगे, तो फाइव प्लस टू मल्टीप्लाई सेवन, ये हो जाएगा five plus it will be nine, nine, ठीक है, फोर्टीन, सॉरी फोर्टीन, और इसको ऐड करेंगे यहाँ पे तो ये हो जाएगा हमारा नाइनटीन, तो ये हमारा नाइनटीन का मल्टीपल है, तो नंबर भी हमारा क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये इंपॉर्टेंट नंबर्स थे यहाँ पे और काफ़ी Competitive भी है। तो चलिए उम्मीद करते हैं इस video से आपने सीखा होगा। मिलते हैं किसी नए video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।